हाई एवरीवन और हम कर रहे हैं दस का दम हम चाहते हैं दमदार परस्नालिटी और आज का हमारा जो सेंटन्स है इस कीप फोकस ओन यॉर्सेल्फ परस्नालिटी आपको बनानी है दुनिया आपको जीतनी है सक्सेस आपको चाहिए तो फोकस दूसरों पे क्यों अगर हम पूरा दिन दूसरों के बारे में सोचेंगे उनकी लाइफ के उपर रिसर्च करेंगे व्यस्त रहेंगे तो हमारा डेवलोपमेंट कब होगा ये तो बात हुई के आप पडोसी के घर पे खाना पका के खुद खाने का इंतजार करो So this is not going to work You have to focus on yourself सुबर से लेके शान तक आपका माइन इसी चीज में एंगेज रहना चाहिए That how do you want to grow your life आप, आपके लोग It has to be your priority मैं इतने लोगों को जानती हूँ जो दूसरों की बातों में इतने व्यस्त है उनका आधा दिन शायद वो दूसरों की चिंता में निकाल देते है किसी के issues को सोचना उनकी life पे research करना उस पे comment देना backbeaching करना positive बाते करना या कुछ भी करना At the end, it is engaging your time your energy और सबसे बड़ी बात उतना time आपका कम हो रहा है self growth के लिए तो अगर आपको life को थोड़ा सा भी change करना है पूरा focus खुद पे लाना है आप बदल गए तो आपकी दुनिया अपने आप बदलेगी So don't keep on talking about others Let's not bother कि दूसरे क्या कर रहे है Let's bother हम क्या कर सकते है एक successful इनसान वो है जो अपना projection अपने आपको साथ में रखके करता है बाकी की जो होती है उसे सिर्फ gossip कहते है या planning कहते है जब आप खुद पे focus करते है तो आपको खुद की कुछ कमिया मिलेगी आपको कोई area दिखेगा जहां आपका development missing है मगर वो कब होता है जब हम दूसरों से focus को हटा के खुद को देखते है आईना सिर्फ सजने सवरने के लिए नहीं होता खुद की अच्छाया और खुद की weakness इसको भी समझने के लिए होता है सो मैं चाहती हूँ personality development का ये आईना आप जरूर देखे क्योंकि इसको देखने से ही आपको future के रास्ते दिखेंगे क्या करना है उसके solutions मिलेंगे सो mind well अगर आपके आसपास ऐसे लोग है जो हमेशा आपके साथ दूसरों की बाते करते है don't entertain them cut from them because ये वो लोग है जो एक एक दो दो घंटा दूसरों की बातों में आपको व्यस्त रखते है चाहे वो business पे है personal life में है या फिर personal लोग है you have to stop अगर आप उनको नहीं रोख सकते it's okay अगर आप रुक तो सकते है and that's what I want to tell all of you let's invest our time after our own growth काफी बार काफी लोग मुझे ये कहते है कि आप बहुत कम socializing करते है no, it is not right I do, जितना जरूरी है but मेरा पूरा focus self पे रहता है क्योंकि मैं ये मान के चलती हूँ जितना मैं grow करूंगी उतना ही दूसरों को grow कर पाऊंगी it's a vice versa game of life और मैं आपको वापिस याद दिला दूँ मैं आपकी दोस पूजा व्यास personality groomer, influencer और life coach और हमने piouspooja.com को ready कर लिया है आपके लिए 81 video lessons are waiting for you आपका इंतजार कर रहे है million dollar transformation के हमारे nine bundles link को press कीजिए आप check करो के हमारा जो experience है जो expertise है हमने सब निचोड के video lessons में आपके लिए ready कर दी है so access them now और में बता दू we are giving fantastic offer to all of you don't miss because this is a gift to you and yourself I'll see you with the next 10 का दब till then bye-bye